और दोस्तों, आप देख रहे हैं chauhan videos और जैसा कि आप लगातार कमेंट करते ही रहते हैं कि असाइनमेंट सबमिशन की लास्ट डेट एक्सटेंड होगी या फिर नहीं होगी, और उसका मैंने हमेशा रिप्लाई यही दिया है कि लास्ट डेट एक्सटेंड होने के अच्छे चांसेस हैं। तो आज 28 अक्टूबर 2021 को असाइनमेंट सबमिशन सेक्शन की तरफ से एक नया नोटिस जारी किया गया है। देख लेते हैं कि उसमें क्या लिखा हुआ है। सबसे पहले है subject extension of the last date for submission of assignment for term end examination December 2021, यानी कि extension of the last date, यानी कि लास्ट डेट को एक्सटेंड किया गया है सबमिशन ऑफ असाइनमेंट की दिसंबर 2021 के लिए, यानी कि दिसंबर 2021 का असाइनमेंट सबमिशन जितने भी स्टूडेंट कर रहे हैं, जिसकी लास्ट डेट अभी तक 31 अक्टूबर 2021 थी, तो उसको आगे एक्सटेंड कर दिया गया है। आगे देखते हैं, with the approval of the competent authority, competent authority के अप्रूवल से the last date for submission of assignment both in hard copy and soft copy. Hard copy का मतलब होता है कि जब आप हम फिजिकली जाकर स्टडी सेंटर में अपने असाइनमेंट्स को सबमिट करते हैं, जिसको ऑफलाइन असाइनमेंट सबमिशन भी कहा जाता है, और सॉफ्ट कॉपी का मतलब जब हम ईमेल के जरिए या गूगल फॉर्म के जरिए अपने रीजनल सेंटर की वेबसाइट में या फिर स्टडी सेंटर की वेबसाइट में ईमेल में जहाँ पर भी कहा गया हो वहाँ पर अपने असाइनमेंट सबमिट करते हैं, तो उसको कहा जाता है सॉफ्ट कॉपी में असाइनमेंट सबमिट करना या फिर ऑनलाइन असाइनमेंट सबमिट करना। तो दोनों की लास्ट डेट को एक्सटेंड कर दिया गया है 30 नवंबर 2021 तक, यानी कि अब आप 30 नवंबर 2021 तक अपने असाइनमेंट्स को सबमिट कर पाएंगे। एक महीने का समय अब आपको और दे दिया गया है। The issues with the approval of the competent authority, एक कॉम्पिटेंट अथॉरिटी की तरफ से नोटिस जारी किया गया है। अब आपके पास एक महीने का समय और है। इसके साथ मैं आपको बता दूं कि डेट शीट भी आ चुकी है। 20 जनवरी से 22 जनवरी से अब आपके एग्ज़ाम शुरू हो चुके हैं, यानी कि शुरू होंगे। ये फाइनल डेट शीट नहीं है, लेकिन डेट शीट में कुछ ज़्यादा माइनर चेंजेस नहीं किए जाते, थोड़े बहुत चेंजेस होते हैं जो कि फाइनल डेट शीट में किए जाते हैं टेंटेटिव डेट शीट से। तो अगर आपने अभी तक डेट शीट डाउनलोड नहीं की तो डेट शीट को डाउनलोड कीजिए। इग्नू का एग्जाम फॉर्म भी एक दो दिन में रिलीज़ कर दिया जाएगा, जिसके बाद आपको एक से डेढ़ महीने का समय मिलेगा इग्नू का एग्जाम फॉर्म भरने के लिए। एग्जाम के फॉर्म के ऊपर एक क्वेश्चन सभी स्टूडेंट्स के मन में है कि जिनको जून में एग्ज़ाम नहीं देने दिया गया था तो क्या उनको जून, दिसंबर का एग्ज़ाम फॉर्म भी भरना होगा। ऐसे स्टूडेंट जो जून 2021 सेशन के हैं, फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर के स्टूडेंट हैं, लेकिन उनको एग्ज़ाम नहीं बैठने नहीं दिया गया था जून एग्ज़ाम में, और कहा गया था कि उनको दिसंबर एग्ज़ाम देने दिया जाएगा या फिर जब भी अगला एग्ज़ाम होगा देने दिया जाएगा। तो ऐसे स्टूडेंट जो हैं उनको दिसंबर एग्ज़ाम फॉर्म भरने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। उन्होंने पहले ही एग्ज़ाम फॉर्म भर लिया है, जून एग्ज़ाम फॉर्म आपने भर लिया है और आपकी फ़ीस एडजस्ट कर दी जाएगी। अगर आपने जून एग्ज़ाम फॉर्म नहीं भरा था तो आपको दिसंबर एग्ज़ाम फॉर्म भरना होगा और जो फीस होगी जितनी भी होगी उसको पे भी करना होगा। तो ये बात को आपको ध्यान में रखनी है। आगे कोई भी नई अपडेट आती है, कोई भी नया नोटिस आता है तो उसके ऊपर मैं आपको जानकारी ज़रूर दूंगा, इसलिए आप चैनल पर सब्सक्राइब कर दीजिए और लगातार चैनल पर बने रहिए। तो इस वीडियो में इतना ही। वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, शेयर ज़रूर कीजिए।